नमस्कार साथियों, भोर का तारा जिसे हम कहते हैं शुक्र प्लेनेट, जो कि धरती से दिखता भी है और ठीक सूर्योदय से पहले और सूर्यास्त के बाद इसकी चमक अधिक रहती है। और पुराणों में, आध्यात्म में, ज्योतिष में शुक्र प्लेनेट को दैत्यों का गुरु माना गया है और वो दैत्यों के गुरु शुक्राचार्य शुक्र प्लेनेट 30 मार्च को मीन राशि में गोचर कर रहे हैं। मीन राशि में शुक्र प्लेनेट उच्च का माना जाता है, यानी कि उच्च राशि में जब शुक्र उच्च राशि में जाते हैं और वो केंद्र होता है, यानी कि जिस किसी की कुंडली में अगर शुक्र उच्च के होकर के केंद्र में आ जाएं, यानी कि पहले में, चौथे में, सातवें में और दसवें में, तो एक बहुत ही प्रबल राजयोग बनता है जिसको मालव्य योग कहा जाता है। तो मित्रों, आज ये बतलाने वाला हूं मैं कि किन किन भाइयों की कुंडली में, किन के किन राशियों में मालव्य योग बन रहा है, ऐसे कौन से वो लोग हैं जिनकी राशियों में, जिनके लग्न में ऐसी स्थिति बन रही है कि शुक्र बहुत ही ज्यादा शुभ फल देने की स्थिति में आ जाएंगे 30 मार्च से। 30 मार्च से जब शुक्र मीन राशि में गोचर करेंगे तो सबसे पहले जो मीन लग्न और मीन राशि वाले हैं उनको सबसे अधिक फायदा होगा, क्योंकि उच्च का जो शुक्र है वो लग्न में आ जाएंगे, लग्न में आकर के वो एक मालव्य योग बनाएंगे। मित्रों, शुक्र जो होता है वो मीन राशि में उच्च होते हैं और वृषभ और तुला में अपने घर का होता है। तो जब कोई प्लेनेट उच्च स्थिति में आ जाता है, परम उच्च स्थिति में आ जाता है, तो वो बहुत ही ज्यादा शुभ फल देने की स्थिति में आ जाते हैं। तो शुक्र आपके मीन राशि वालों के लिए काफी अच्छा फल देने की स्थिति में है, क्योंकि वही शुक्र आपका उच्च हो चुका है। लेकिन साथ ही साथ मीन राशि मीन लग्न में जो शुक्र होता है वो तीसरे और आठवें का मालिक होता है, यानी कि अशुभ घर का मालिक होने के बावजूद वो उच्च हो जाते हैं। तो मीन राशि वालों के लिए कंपैरेटिवली, कंपैरेटिवली अभी मैं बतलाऊंगा और राशियों के बारे में, तो मीन राशि का अगर हम कंपैरेटिवली देखें तो केवल 70% ही शुभ फल मिलेगा, इसलिए क्योंकि तीसरे और आठवें के भी मालिक हैं और तीसरे और आठवें का मालिक अगर बलवान हो जाए तो बहुत अच्छी स्थिति नहीं मानी जाती। दूसरी अगर हम स्थिति देखें तो चौथे भाव में मीन राशि में शुक्र आ रहे हैं धनु राशि वालों के लिए, धनु लग्न वालों के लिए, और इसमें भी छठे और ग्यारहवें भाव के मालिक शुक्र हैं। छठे से छठा जो होता है वो रोग का कारक होता है, यानी कि छठा और ग्यारहवें भाव का मालिक अगर शुक्र उच्च हो गया तो एक तरफ से आपको बहुत फायदा देंगे, आपको बहुत ही प्रॉपर्टी में निवेश करवाएंगे, आप प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, वाहन खरीद सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ चूंकि छठे और ग्यारहवें भाव का मालिक उच्च हो गया है तो आपको स्वास्थ्य के लिए सावधानी रखनी पड़ेगी। तीसरी जो आती है वो कन्या राशि वालों के लिए होती है। कन्या राशि वालों के लिए सबसे अधिक फायदेमंद स्थिति आ रही, जा रही है, इसलिए क्योंकि कन्या राशि, कन्या लग्न वालों का शुक्र जो होता है वो भाग्य का स्वामी होता है। सेकेंड हाउस का भी लॉर्ड होता है, नाइन्थ का भी होता है, लेकिन शुभ फल देने की जब स्थिति आती है तो नाइन्थ का ही फल दिया जाता है। तो नाइन्थ हाउस का लॉर्ड उच्च होकर के सप्तम में बैठ गए हैं, मालव्य योग बना दिए हैं, यानी कि बिजनेस में फायदा देगा और जो मैरिड लाइफ बहुत अच्छी कर देगा। जिनकी शादी होनी नहीं हुई है उनकी शादी होगी, शादी से भी लाभ होगा। हो सकता है कि मैरिज के बाद पत्नी को नौकरी लगे, ऐसी भी स्थिति आ सकती है। विवाह से बहुत बड़ा भाग्योदय भी होगा, क्योंकि भाग्य का स्वामी सप्तम में जाकर के उच्च स्थिति में जाकर के मालव्य योग बना चुका है। इसके बाद जो आती है वो आती है mithun rashi. mithun rashi दसम भाव में, टेंथ हाउस में जाकर के शुक्र आपके उच्च हो गए हैं और शुक्र जो है आपका, शुक्र आपका पंचमेश है, यानी कि फिफ्थ हाउस का लॉर्ड है। यहां भी बहुत ज्यादा बड़ा फल देने वाला है, क्योंकि फिफ्थ हाउस का लॉर्ड टेंथ हाउस में जाकर के उच्च हो गया। हालांकि ट्वेल्थ हाउस का भी लॉर्ड है, लेकिन फिफ्थ हाउस का लॉर्ड ज्यादा फायदा देता है और हमेशा हर हाल में शुभ फल ही देता है। तो mithun rashi, मिथुन लग्न वालों, आपके लिए अभी लाइफ में ये जो आपके 22-23 दिन आए हैं, आपको इसको एक कैश कर लेना चाहिए, पूरी मेहनत लगा देनी चाहिए। जहां भी आपका काम चल रहा है उसमें निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। और इसके बाद एक और मेष राशि वालों के लिए भी बहुत अच्छी स्थिति बनने जा रही है, क्योंकि द्वादश शुक्र योग बन रहा है, ट्वेल्थ हाउस में उच्च का शुक्र। तो द्वादश शुक्र योग जब बनता है तो वैभवशाली बनता है, पैसा आता है, बहुत अच्छी स्थिति आती है। तो मित्रों, नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को बतलाने जा रहा हूं इसका शुक्र प्लेनेट का और क्या-क्या फायदा होगा। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।